हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel crumbling hub ASMR. बहुत टाइम से आप सब लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि व्लॉग दें, आप टेक्सचर्स अपडेट दें, तो मेरे पास टाइम नहीं अवेलेबल था बिल्कुल भी। मैं एक्चुअली ना, मैं आप सबको बताना चाहती हूँ कि मैं ड्यूटी भी करती हूँ, मैं ना जॉब भी करती हूँ, तो मेरा नाइन टू सिक्स का टाइमिंग होता है ड्यूटी का। तो मैं मॉर्निंग में ही वीडियोस बना के जाती हूँ जितना हो सकता है। और अब आजकल तो फ़िलहाल ऐसा आप सब लोग नोटिस भी कर रहे होंगे कि मेरी वीडियोस में काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बेंस आ रही है, बैकग्राउंड नॉइज़ेज़ आ रहे हैं, वो इसलिए क्योंकि आज मॉर्निंग, आजकल मेरे पास मॉर्निंग में टाइम ही नहीं हो पा रहा है वीडियो शूट करने का। तो मैं शाम को जब वापस आती हूँ जॉब से, उसके बाद वीडियो शूट करती हूँ, तो उस टाइम पे बच्चे बाहर खेल रहे होते हैं, बाइक्स जा रहे होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा मतलब शोर होता है। ले, लेकिन क्या करूँ, मेरी मजबूरी है, मुझे करना पड़ता है। और मैं सोचूं अगर मैं लेट नाइट शूट करूं तो लेट नाइट का दिक्कत ये है, सबके कूलर, एसी, फैंस चल रहे होते हैं, तो उसकी ही इतनी ज़्यादा नॉइज़ होती है कि क्रम्बलिंग नॉइज़ तो आप, क्रम्बलिंग जो साउंड होता है वो तो उसमें आएगा ही नहीं। मैंने देखा है ट्राई करके, नहीं आता। बाकी सब चीज़ों का ही नॉइज़ जो है वो कैप्चर कर रहा होता है माइक, तो इसलिए मुझे मजबूरन उसी शोर में ही शाम को करना पड़ता है। तो इसके लिए मैं आप सब लोगों से सॉरी बोलती हूँ, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगी कि मैं अर्ली मॉर्निंग ही शूट करा करूँ वीडियोस, जैसे मैं पहले करती थी। तो हाँ जी, तो बात ये थी कि मैं <laughs> जॉब भी करती हूँ, इसलिए मेरे पास व्लॉग का टाइम जो है वो अवेलेबल नहीं हो पा रहा था थोड़ा सा भी कि मैं व्लॉग शूट कर दूँ। चाहे कोई, मुझे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने बोला भी कि ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, थोड़ा सा टाइम लगता है, ये है वो, लेकिन जो शूट कर रहा होता है ना उसे ही पता होता है कि कितना टाइम लग जाता है। बोलते बोलते, दिखाते दिखाते, बताते बताते टाइम लग ही जाता है आपका, आधा पौन घंटा एक घंटा तो कहीं नहीं गया। तो वही वाली बात है। तो मेरे पास आज थोड़ा सा टाइम था तो मैंने बोला चलें शूट कर लें। मैं वीडियो शूट करने आई थी अभी, लेकिन मैंने बोला चलें शूट कर लें। तो आज छः तारीख है, तो ये आपको सात तारीख को ही मिलेगा, क्योंकि मेरे को अभी मैं शाम को कर रही हूँ शूट, तो एडिट करते करते ये मेरे को अगला दिन लग ही जाना है, तो ये आपको अगले दिन ही मिलेगा देखने को। तो इसलिए तो चलिए मैं शुरू करती हूँ। क्या टेक्सचर्स अपडेट स्पेशली मांगे थे, जो सेवन के वीडियोस मैंने डाली थी उसके टेक्सचर्स अपडेट दें आप। बैकग्राउंड नॉइज़ आपको आ रहा होगा, इसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकती, I can't help it. तो टेक्सचर्स अपडेट ये हैं। फर्स्ट तो ये रहा जो हमने multanimitti, chalk, white cement, pure cement का जो कॉम्बो करा था उसका ये है। ये बहुत दिन हो गए बनाए हुए, थोड़ा ना डस्ट भी मैं क्रम्बलिंग करती हूँ, ड्राई क्रम्बलिंग, तो उसकी डस्ट बैठ गई है इसके ऊपर। तो ये है, ये बना है।
ये है इसका रिफॉर्म। तो करेंगे इसको इंशाल्लाह जल्दी। ये मैं इसलिए रिफॉर्म्स के मैं इसलिए वीडियोस नहीं डाल रही थी क्योंकि ये तो रेडी है, एशेज़ और जो चौक का किया था वो भी रेडी है, वो ये है, ये वाला, ये एशेज़ और चौक है, ये भी रेडी है। लेकिन ग्रिटी से जो मैंने प्योर सीमेंट का करा था ना, तो वो रेडी नहीं था। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप प्योर सीमेंट को वाटर क्रम्बलिंग कीजिए, fresh cement, fresh fresh cement की आप वाटर क्रम्बलिंग कीजिए। तो मैं बहुत सारे लोगों को ना मैं मना कर देती हूँ कि मैं नहीं करूँगी। मैं क्लियरली जिस चीज़ को मैं कर सकती हूँ मैं हाँ बोल देती हूँ, मैं नहीं कर सकती मैं क्लियरली नो ना बोल देती हूँ। मुझे घुमा फिरा के बहाने बना के बोलना पसंद नहीं है, मैं क्लियरली बोलना पसंद करती हूँ कि मैं नहीं करूँगी, सीधी सी बात है। उसका रीज़न ये है, मैंने जब चैनल स्टार्ट करा था तब मुझे मालूम नहीं था, मैंने किसी का भी ट्यूटोरियल नहीं देखा था, कुछ नहीं देखा था। तो मैंने क्या करा, मैंने फ्रेश सीमेंट लिया और उसकी वाटर क्रम्बलिंग कर दी। वाटर क्रम्बलिंग तो कर दी, तब तो मुझे इतना कुछ नहीं हुआ, लेकिन जब मैं उसको रिफॉर्म करने, ओफो मेरे हाथ इस कदर छिल गए थे। वो मेरा फ़र्स्ट टाइम था क्योंकि हैबिचुअल नहीं थे हम उस चीज़ के। फ़र्स्ट टाइम आप किसी काम में पड़ो, लेकिन अब तो हैबिचुअल हो गए हैं कि अब मुझे सीमेंट कोई नुकसान नहीं करता, चाहे मैं फ्रेश सीमेंट को ही पानी में क्यों ना वो कर लूँ, अब मुझे कोई नुकसान नहीं होता। लेकिन उस टाइम पे मेरा बहुत बुरा हाल हुआ था। चले हाल को छोड़ें, लेकिन टेक्सचर पूरा ख़राब हो गया, पूरा टेक्सचर मेरा ख़राब हो गया। मैंने इतना सारा सीमेंट लगाया था उस टाइम पे भी, बहुत ज़्यादा मेरा नुकसान हुआ। चलो छोड़ो कोई नहीं, उस सीमेंट को जो मेरा जब मैंने फ़र्स्ट टाइम करा था तो वो मेरा ये रहा ग्रिटी, जो आप लोग मेरा ग्रिटी सैंड सीमेंट देखते हैं ना, वो जिस जितने भी इसमें ग्रिट्स पड़े हुए हैं वो सारे वही सीमेंट है जो मुझसे क्रम्बल नहीं हो सका, बिल्कुल क्रश मैं नहीं कर पाई उसको। ये वही सीमेंट है और इसमें मैंने सैंड ऐड करके इसको ग्रिटी सैंड सीमेंट का वो बना दिया टेक्सचर। तो ये मेरा वही सीमेंट है। फिर उसके बाद अभी आप लोगों ने कुछ टाइम पहले ही, जब कुछ टाइम पहले, एक दो महीने पहले ही आपने दो तीन वीडियोज़ ही देखी होंगी, उसकी मैंने अभी ज़्यादा डाली भी नहीं है, ग्रिटी ग्रेनी सीमेंट करके, ग्रिटी ग्रेनी सीमेंट। तो वो जो मेरा बना है वो था सिक्स के की वीडियो का। सिक्स के में भी मैंने फ्रेश सीमेंट की, वाइट सीमेंट और ग्रे सीमेंट की मैंने कंबाइंड वीडियो बनाई थी। तो इसको भी मैं पूरे तरीके से क्रश नहीं कर पाई, तो ये मेरा ग्रिटी ग्रेनी में कन्वर्ट हो गया, तो मैंने इसको ऐसे रख दिया, ठीक है। तब मेरा नुकसान हुआ, कोई बात नहीं, चलें।
फिर मैंने अभी फिर मेरे पास कंटिन्यूस रिक्वेस्ट आती रहती हैं कि आप फ्रेश फ्रेश सीमेंट की वाटर क्रम्बलिंग करें। तो मैं ऐसे तो नहीं करती, मैं उसको एज अ सेलिब्रेशन वीडियो डाल देती हूँ क्योंकि वो स्पेशल मेरे लिए स्पेशल होती है, इसलिए मैं उसको एज अ सेलिब्रेशन वीडियो ही डाल देती हूँ। तो अभी मैंने सेवन के में उसको फिर सेलिब्रेशन वीडियोज़ में उसको डाला फ्रेश सीमेंट को, ठीक है। वो इतना कम से कम नहीं भी बीस पच्चीस किलो सीमेंट था वो, जो मेरा सीमेंट वाले में भी लगा, प्लस जो मेरा मड वाले उसमें भी गया। मैंने जितना भी सीमेंट उस टाइम पर यूज़ करा है सेलिब्रेशन वीडियोज़ में वो फ्रेश था, चाहे मैंने वाइट किया या ग्रे किया, मेरा फ्रेश सीमेंट था, बीस पच्चीस किलो सीमेंट था वो। तो वो सारा सीमेंट मैंने वाटर क्रम्बलिंग करा, वो देखें किस तरीके से हो गया। ये पूरा सीमेंट मेरा, मैं इसको ढंग से क्रश, कितना क्रश करोगे आप, क्रश करते करते हाथ दुख जाते हैं। मैं थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके मैं इसको रोज़ क्रश कर रही थी। एक सेकेंड, एक सेकेंड रुकें। हाँ जी, तो मैं ये बोल रही थी कि ये वो सीमेंट है जो मैंने सेवन के में यूज़ किया वाटर क्रम्बलिंग करके। तो इसका आप हाल देखो, मैं इसको भी प्रॉपर क्रश नहीं कर पाई। कितना क्रश करोगे आप, आपके हाथ दुख जाते हैं क्रश करते करते। मैं रो जो मेरा रिफॉर्म्स का जो सब लोग बोले थे रिफॉर्म्स की आप वीडियो डालो सेवन के की, तो वो लेट इसलिए ही हो रहा था कि इसको मैंने डेली थोड़ा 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 मैंने क्रश किया है, तब जाके ये फाइनली अभी कुछ दिनों पहले ये पूरा क्रश हुआ। पूरा भी नहीं हुआ, अभी मैं आपको इसका रिमेनिंग पार्ट दिखाती हूँ कि कितना बचा है। जितना मैं क्रश कर सकी ये उतना है, लेकिन ये बना वो ग्रिटी ग्रेनी ही है, जैसे वो वाला सिक्स के वाला बना है, ये सेम वैसी। अभी भी ये कुछ कुछ अंदर से गीला हो सकता है, डैम हो सकता है, अब वो हो तो हो। तो इसी वजह, इस टेक्सचर की वजह से रिफॉर्म्स वीडियोस में लेट हो रहा था, क्योंकि इस ये मैं क्रश करने में मैं बहुत लेट हो गई। एक साथ मेरे पास टाइम नहीं था क्रश करने का, ना मेरे पास इतनी एनर्जी थी। मैं डेली इसको थोड़ा थोड़ा रोज़ क्रश करके जाती थी, तो अब जाके ये रेडी हुआ था। तो फिर मैंने शेप्स दिए और इसको मैंने रूम में ही बनाया है because ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट टेक्सचर था। अगर छत पर बनाती तो, तो ये पूरा नीचे लाते लाते ये टूट जाता, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। छत पर बनाया, छत पर बनाती तो ये नीचे लाते लाते तो ये बिल्कुल टूट जाता, इसलिए मैंने इसको यहीं रूम में ही बनाया, इसलिए ड्राई होने में भी टाइम लग रहा है। तो बस ये थोड़ा एक दो दिन और लेगा, अगर ये ड्राई हो जाता है फिर हम करेंगे रिफॉर्म सेवन के के रिफॉर्म्स की वीडियोस। मैं एक ही दिन में ही डाल दूँगी, तीन चार, तीन ही है मेरे ख्याल से। एक ये है सीमेंट का जो बनाया था, ये उसका रिफॉर्म है, बाकी ये एशेज़ और चौक है, ये रिफॉर्म हुआ है जो न्यू टेक्सचर है वो भी। और प्लस आपका ये जो मैंने बोला था कि इसको आर्टिफिशियल मड का नाम देंगे, ये वो है सीमेंट, multanimitti, चौक और ग्रे सीमेंट, वाइट सीमेंट जो था, ये चारों का कॉम्बिनेशन है ये। तो इसको इन तीनों का एक ही दिन में ही डाल दूँगी, लेकिन अभी एक दो दिन का टाइम और लगेगा।
हाँ जी, तो मैं बोल रही थी कि ये पूरा क्रश नहीं कर सकी मैं, इसका मैं आपको बचा हुआ पार्ट दिखाती हूँ। ये देखें, ये मेरा इतना सीमेंट, ये पूरा ऐसे भरकर देखो आप कितना सारा है, कितना बड़ा है ये थैला पूरा, ये पूरा भरा हुआ है ये पूरा, और किस कदर मोटा मोटा है, कितना हार्ड है, स्टोन्स टाइप बन गया है ये। और लोग बोलते हैं कि आप वाटर क्रम्बलिंग करें, वो मैं उनको क्लेरिफाई भी कर देती हूँ कि मैं वाटर क्रम्बलिंग नहीं कर रही, इसलिए क्योंकि मेरा पूरा सीमेंट ख़राब हो जाता है, पैसा लगता है, मेहनत लगती है, लेकिन उन लोगों को लगता है कि रूड हो रहे हो आप तो। ठीक है भाई, हम रूड अच्छे हैं, आपको लग, ये देखो आपका नज़रिया आपका है, किसी की ना को किस तरीके से लेना है ये नज़रिया आपका है, मैं आप लोगों की सोच नहीं बदल सकती। कई लोग इसको पॉजिटिवली लेते हैं, कई लोग नेगेटिवली लेते हैं, यह आपका अपना नज़रिया है, मैं इसके लिए ज़िम्मेदार नहीं हूँ। मैं जो कर सकती हूँ मैं उससे बढ़कर ही करती हूँ, लेकिन जो मैं नहीं कर सकती वो मैं क्लियरली मना कर देती हूँ। और ऐसा नहीं है कि मैंने फ्रेश सीमेंट की वाटर क्रम्बलिंग नहीं करी है, सिक्स के में करी, सेवन के में करी, और बीच बीच में भी मैं जब भी मुझे लगता है कि चलो बहुत टाइम हो गया, जो भी है, इतना नुकसान मैं अफोर्ड कर सकती हूँ, तो मैं बीच बीच में करती रहती हूँ। लेकिन आप चाहें कि मैं रेगुलर करती रहूँ, हर एक हफ़्ते में, हर एक हफ़्ते में रोटेशन में मैं उसे करती रहूँ, तो मैं नहीं कर सकती। मेरे पास इतना पैसा नहीं है, मैं इतनी फाइनेंशियली क्या बोलूँ मैं मैं इतना अफोर्ड नहीं कर सकती कि मैं रोज़ सीमेंट लाऊं और मैं उसको वाटर क्रम्बलिंग करके ख़राब कर दूं। वाटर क्रम्बलिंग करी जा सकती है सीमेंट की मेरे अकॉर्डिंग, मैं नहीं जानती और चैनल ओनर्स किस तरीके से सीमेंट को हैंडल करते हैं, मैं अपना बता रही हूँ कि मैं जो वाटर क्रम्बलिंग करती हूँ सीमेंट की, वो रिफॉर्म सीमेंट होता है। और रिफॉर्म जब फ्रेश सीमेंट को मैं तकरीबन छः सात बार में यूज़ कर चुकी होती हूँ, उसकी हार्डनेस चली जाती है बिल्कुल। जब मुझे पता है कि वो अब वाटर क्रम्बलिंग करने से वो ख़राब नहीं होगा, हार्ड नहीं होगा, तब जाके मैं उसकी वाटर क्रम्बलिंग करती हूँ। और मैंने मोस्टली सीमेंट की वाटर क्रम्बलिंग ही करी होगी रिफॉर्म्स की, क्योंकि आप सब लोगों को वाटर क्रम्बलिंग ही पसंद है। लेकिन फ्रेश सीमेंट की मैं मोस्टली ड्राई क्रम्बलिंग ही करती हूँ, क्योंकि उसका क्रंच भी अच्छा लगता है क्रम्बल करने में और क्या बोलते हैं टेक्सचर भी अच्छा लगता है। लेकिन रिफॉर्म्स की मैं वाटर क्रम्बलिंग ही ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, क्योंकि आप सब लोग पसंद करते हैं। लेकिन मैं फ़्रेश की इतनी नहीं कर सकती, मैं आपको क्लियरली ना बोल रही हूँ। ये आपका अपना देखिए नज़रिया है, आप इसको कैसे लेते हैं। किसी की प्रॉब्लम समझ सकते हैं अच्छी बात है, नहीं समझ सकते तो भी अच्छी बात है, अल्लाह करम करे आप सब पर, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट्स थे जो सेवन के के रिफॉर्म्स के थे। बाकी मैं आपको, हाँ एक और आता है कंप्लेन, कंप्लेन क्या मतलब सजेशन आता है, कंप्लेन तो नहीं बोलूँगी, सजेशन आता है बार बार और स्पेशली मेरी चारकोल वीडियोस पर आता है कि please add some light, please add some light. तो मैंने उन कमेंट्स के रिप्लाई में बोला भी है कि मैं ऐड करती हूँ, मैं ऐड, मैंने ऐड किया था लेकिन वो वर्क नहीं करता। देखें आप रूम देखें, है ना, ये रूम ऐसे स्टार्ट होके ऐसे ख़त्म है और बिल्कुल बंद है, ये रूम बिल्कुल बंद है, समझे। अब आप बंद कमरे में एक डस्टी स्मोकी चीज़ क्रम्बल कर रहे हैं, वो भी इस तरीके से, और वो कहाँ निकलेगा? वो निकलता नहीं है, वो स्मोक वो डस्ट यहाँ से बाहर नहीं निकलता है, तो बाहर नहीं निकलेगा, चाहे आप कितनी लाइट ऐड कर लो तो वो यहीं यहीं सर्कुलेट होता रहता है। तो सर्कुलेट होके ना वो लाइट्स कवर कर लेता है, कैमरा कवर कर लेता है, तो जिसकी वजह से वो डार्कनेस बनी रहती है वीडियो में। स्पेशली चारकोल की वीडियोस में ही ऐसा होता है, because charcoal आप सब लोग जानते हैं बहुत ज़्यादा स्मोकी होता है। तो मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती। और हाँ, जो मैं प्रूफ भी दिखा दूँ आपको कि मैंने लाइट ऐड करी है या नहीं करी है, देखें। एक तो ये लाइट है, एक ये लाइट है, है ना, मैंने दो तीन लाइट ऐड करी हुई है, मैं आपको दिखा रही हूँ दोनों तीनों। आप बोलें ये तो इतनी सी है, इससे क्या होगा, कोई बात नहीं, देखें, है ना। एक ये लाइट ऐड करी है मैंने, कनेक्टर अभी यहाँ पर है नहीं, नहीं तो मैं आपको दिखाती। मैं दोनों तीनों ऑन रखती हूँ चारकोल के टाइम पर। एक मेरी ये है रिंग लाइट, देख लें आप, आप बोलें कि आप झूठ बोलती हैं, देखें, है ना। अब मैं आपको इसको ऑन करके भी दिखा दूँ, ये वर्किंग है, कहीं आप बोले आपने शो के लिए लगाई हुई है। देखें अडेप्टर से चलती है ये, है ना। तो ये है, ये इसका, हाँ जी, तो ये है इसके मोड्स, ठीक है। मैं रिंग लाइट, सॉरी, मैं रिंग लाइट भी ऐड करती हूँ चारकोल वीडियोस के टाइम पर। मैं ये बल्ब लाइट है एक्स्ट्रा, ये भी प्लस रूम लाइट तो रहती है, तीन तीन लाइट्स होती हैं वीडियो वीडियो के टाइम पर। लेकिन स्मोक इतना होता है, डस्ट इतना होता है कि वो कुछ भी नहीं समझ आता। अब बताएं मैं क्या करूँ इससे ज़्यादा। अब आप बोले कि आप आउटडोर वीडियो शूट करें, तो देखें ये मैं नहीं कर सकती। जो चीज़ मैं नहीं कर सकती उसके लिए मुझे बोलना ये अच्छी बात नहीं है। बहुत सारे लोग बोलते हैं आप आउटडोर शूट करो, आउटडोर शूट करो, मैं नहीं कर सकती। अगर मैं आउटडोर कर ही सकती तो मैं इंडोर स्टार्ट ही नहीं करती, मैं सीधा आउटडोर ही स्टार्ट करती। लेकिन मुझे जितनी परमिशन है, मेरे पास जितना स्पेस है, जितना मेरे पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं, मैं उसके अकॉर्डिंग ही काम कर सकती हूँ और मैं करती भी हूँ। तो आप मुझे उस चीज़ के लिए फ़ोर्स करते हैं, उस चीज़ के लिए बोलते हैं जिस चीज़ को मैं मना कर चुकी हूँ, और उन्हीं चीज़ों के लिए मुझे बार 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 बोला जाता है, तो ये चीज़ बुरी लग, बुरी है और बुरी मानने वाली भी है।
इंस्टाग्राम पे <coughs> बहुत टाइम से बहुत सारे मुझे मैसेजेस आ रहे हैं, रिक्वेस्ट आ रही हैं, प्योर सीमेंट को लेकर है और भी बहुत सारे टेक्सचर्स को लेके हैं, एड लाइटनिंग को लेकर है, बहुत सारी बातें हैं जो मुझे सजेशंस मिलते हैं वो मिलते हैं। लेकिन कई बातों को ना मैं बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं मेरे या फॉलोअर्स हैं जो भी हैं इंस्टाग्राम पर, मैं उनको क्लियरली मना कर देती हूँ कि ये चीज़ मैं नहीं कर सकती, उनको बुरा लग जाता है। और ऐसे एक दो नहीं, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं जो बुरा मान चुके हैं और बुरा मानते हैं, लेकिन मैं उनके लिए कुछ नहीं कर सकती क्योंकि जो चीज़ मैं नहीं कर सकती मैं क्लियरली उसको मना करना पसंद करती हूँ। ये बात मैं आपको इस व्लॉग में बार बार बोल रही हूँ, तो आप इस चीज़ को समझें। बुरा मानने के बजाय किसी की प्रॉब्लम को समझा जाए, वो क्या बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, वरना और कई कईयों ने तो मुझे ये बोला है कि हमारी वजह से ही आप आज जहाँ हैं वहाँ हैं। बिल्कुल सही बात है, मैं इससे कभी इनकार नहीं करती हूँ। ज़ाहिर सी बात है, अगर मैंने चैनल खोला है तो व्यूवर्स ही मुझे इस मुकाम पर लेकर आए हैं, सब्सक्राइबर्स ही मुझे इस मुकाम पर लेकर आए हैं। मेरा चैनल खुद ब खुद तो नहीं पहुँच गया है, आप सब लोग ही हैं इसके पीछे। बाकी कर्म करने वाला अल्लाह पाक है। घमंड किसी बात का नहीं है, घमंड नहीं है, लेकिन जो काम हम नहीं कर सकते वो हम नहीं कर सकते, क्लियरली मना है उस चीज़ के लिए। तो ठीक है, मैं आपको टेक्सचर से एक बार इंट्रोड्यूस करा देती हूँ जो जो मेरे पास अवेलेबल हैं यहाँ पर। ये फ्रेश न्यू टेक्सचर है, वही चार चीज़ों का, और ये पीछे multanimitti है ये वाला, और ये है चौक और सीमेंट, ये सैंड सीमेंट, ये दोनों सैंड सीमेंट है, और ये प्योर सैंड है ये वाला। प्योर सैंड भी ना मेरा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया, इतना सॉफ्ट हो गया है ये टेक्सचर, इतना सॉफ्ट हो गया है कि मैं इसको ऐसे रख ही नहीं सकती एक के ऊपर एक, ये गिरे जा रहा है बिल्कुल। तो मैं ना इसमें फ्रेश सीमेंट थोड़ा सा ऐड करूँगी ताकि इसमें थोड़ी सी ना बाइंडिंग आए, क्योंकि मुझे रखने ऐसी होते हैं अगर ये गिर, सारे गिर गिर के सब शेप्स टूट गई हैं, बड़ी मुश्किल से मैंने ये जैसे तैसे रखा हुआ, इस कदर सॉफ्ट है, देखें ऐसे करते ही यूँ ही टूट रहा है, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। मैं इसमें pure cement, pure cement add करूँगी, फ्रेश सीमेंट बाइंडिंग के लिए, थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा फिर ये। चलें, तो ये मेरा प्योर सैंड था, ये मेरा फ्लफ़ी टेक्सचर है ये वाला पूरा। इधर ये स्टोनी सैंड सीमेंट है, ये मड सैंड है। अच्छा एक और बात, आ, मड सैंड मैंने लास्ट वीडियो डाला था ना, या लास्ट टू लास्ट, उसमें एक कमेंट आया था, मैंने उसमें ना, मैं हमेशा मड सैंड लिखती थी, लेकिन मैंने इस टाइम ना इसको, क्योंकि इसमें स्टोन्स भी अवेलेबल थे, तो मैंने इसको स्टोनी मड सैंड ऐसे करके या कुछ लिख दिया था। तो मेरी एक सब्सक्राइबर है, उनका कमेंट आया कि सिस्टर इसमें स्टोन्स नहीं, एक नहीं बल्कि दो तीन कमेंट आए थे कि इसमें स्टोन्स नहीं हैं, लेकिन टेक्सचर अच्छा है आपका, पर इसमें स्टोन नहीं है। तो मैंने बोला था कि ठीक है, मैं आपको व्लॉग शूट करूँगी ना तो मैं इसमें स्टोन्स आपको दिखाऊँगी। तो मैं एक दफ़ा ना ये स्टोन्स दिखाती हूँ। देखिए, यही है मड सैंड मेरा, बहुत ज़्यादा नहीं है बट it हैज़. कुछ तो आप साउंड से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि है, ठीक है। दूसरा रुकिए, मैं ऐसे शिफ्ट करके दिखाती हूँ ना तो उससे क्लियर क्लियर दिखेगा। जिस चीज़ में जो चीज़ ना हो मैं उसे झूठ क्यों लिखूँगी ना, कि अगर इसमें स्टोन्स नहीं होंगे तो मैं क्यों लिखूँगी कि इसमें स्टोन्स हैं। अब आप जानते हैं मड है तो वो हर एक चीज़ पे चिपक जाती है, तो स्टोन्स पे भी ना चिपक गई है, शायद आप लोगों को इसलिए समझ नहीं आता होगा। तो ये जितने भी ऐसे दिख रहे हैं ना, ये ये स्टोन्स हैं, ठीक है, ये ये मड नहीं है, कुछ नहीं है, ये स्टोन्स है सारे। ये ना सैंड में ही थे स्टोन, जो मैं सैंड लेके आई थी ना, ये स्टोन्स उसी में थे। तो मैंने मड और सैंड दोनों को वो कर दिया था। तो मैंने इसे कभी सैंड स्टोन करके लिखा नहीं, लेकिन कई सारे लोगों की ना रिक्वेस्ट आती है आप स्टोनी टेक्सचर बनाएं, स्टोनी टेक्सचर बनाएं, तो मैंने फिर लिखना शुरू कर दिया कि जिसमें स्टोन है, ताकि आप लोगों को पता चले कि ये स्टोनी टेक्सचर है, मेरे पास बने हुए हैं। तो इसलिए मैंने ना इसे लिखना शुरू कर दिया कि स्टोनी मड सैंड करके। तो इसमें ये सारे स्टोन्स हैं, ये स्टोन्स हैं, बड़े छोटे मीडियम साइज़, ये जैसे भी हैं ना, ये स्टोन्स हैं सारे, ठीक है। अगर आप लोग ये व्लॉग देखें जिन्होंने कमेंट किया था कि इसमें स्टोन नहीं है, तो शायद अब आप लोगों को यकीन हो जाए कि इसमें स्टोन है, <laughs> ठीक है। मैंने बुरा तब भी नहीं माना था किसी का, तो मैंने बस यही बोला था कि ठीक है मैं कभी व्लॉग शूट करूँगी तो मैं आपको दिखा दूँगी कि इसमें स्टोन हैं, क्योंकि इतने तादाद में नहीं है बट हैं, क्यों शायद इसलिए आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा कि नहीं है नहीं है, तो इसलिए मैंने सोचा था कि मैं शिफ्ट करके दिखा दूँगी कि हैं इसमें स्टोन, ठीक है। तो ये मेरा मड सैंड है इधर, वो कुछ स्लैब्स बनाई हुई हैं, कुछ ये ऐसे ब्लॉक्स हैं।
सिलेंड्रिकल। फिर इधर ये है चारकोल और reddirt, charcoal reddirt के हैं ये। वो पीछे मेरा मल्टी टेक्सचर है उधर। इधर ये ग्रिटी सैंड सीमेंट है, इधर ये मेरा एशेज़ और सैंड है, ये वाला, ये और ये पॉट शेप्स हैं वो उधर कुछ, और ये कुछ ब्रिक्स, ब्रिक्स शेप्स हैं। ये अभी मैंने कुछ दिन पहले शूट करा था तो इसको रिफॉर्म करके मैंने यहीं रख दिया। बारिशों का आजकल कोई ठिकाना नहीं है, दिन में धूप निकली रहती है, शाम होते ही बारिश होने लगती है, तो इसलिए जितना मैं रूम में कर सकती हूँ ना, शेप्स दे सकती हूँ रूम में, मैं उतना रूम में ही कर देती हूँ, मैं छत पर नहीं लेके जाती। इतनी गर्मी है और टाइम भी नहीं होता, तो जितना मैं यहाँ कर सकती हूँ। ये भी वेट है, ये आपको लग नहीं रहा होगा बट ये पूरा वेट है। ये ब्रिक्स भी और पीछे वो पॉट्स भी, ये सेम टेक्सचर है इधर, और ये इधर वो है चारकोल mud dirt. तो ये पूरा ऐसे ना दिख भी नहीं रहा होगा, एक सेकेंड, ये ऐसे चंक्स बनाए हुए हैं और ऐसे कुछ शेप्स हैं, ठीक है। चारकोल mud dirt है, ये इधर एशेज़ है, स्लैब्स है, मिनी स्लैब्स, और ये सेवन के का जो एशेज़ और वो किया था मैंने चॉक मिक्स, ये उसके रिफॉर्म है इधर। और ये आप कलर डिफरेंस देख सकते हैं, देखें एशेज़ और चॉक थोड़ा वाइटिश उसमें आ गया है और ये ग्रे में है। ये, ये भी एशेज़ है जो अभी कुछ दिन पहले मैंने करा है ना, ये इसको रिफॉर्म करा हुआ है, ये अभी गीला है, सूखा नहीं है। ये प्योर चारकोल है, फाइन चारकोल, ये इसके चंक्स निकले हुए हैं, ये चंक्स हैं, ये भी अभी पूरे तरीके से ड्राई नहीं है, वेट ही हैं। वो पीछे भी चारकोल बाउल्स हैं, और ये ग्रिटी चारकोल है मेरा, और ये कुछ स्लैब्स हैं। स्लैब्स इसकी भी ना रिक्वेस्ट आई हुई है ग्रिटी चारकोल की, फ्लोर क्रम्बलिंग की, हो सकता है मैं अभी करूँ, एक फ्लोर क्रम्बलिंग करेंगे इसकी ग्रिटी चारकोल की, और एक ये मड वाला जो दिखा है ना मड सैंड, इसकी टब में ड्राई क्रम्बलिंग करेंगे, उसके बाद वाटर पोर करके इसका पेस्ट, ठीक है। ये दो मैं अभी करूँगी, करते हैं अभी, ठीक है। तो ये मेरा ग्रिटी चारकोल, ये चारमेंट है जिसका भी हाफ पार्ट मैंने कल ही डाला है, उसको रिफॉर्म के लिए मैंने छत पे डाल दिया है, स्लैब्स बनाई हैं, ठीक है। ये चारमेंट है, ब्लर क्यों कर गया, हाँ, चारमेंट के कुछ शेप्स रखे हुए हैं, बाकी का मैंने कल बनाया है वीडियो। और उसके बाद ये इधर सैंड और चारकोल है, क्रिस्पी क्रंची सैंड चारकोल, ये कुछ स्लैब्स हैं, ये कुछ शेप्स हैं, ठीक है। उसके बाद ये ग्रिटी ग्रेनी सीमेंट है जो अभी रिफॉर्म हो रहा है, ड्राई हो रहा है सॉरी। उसके पीछे वो जो रखा हुआ है ये है आपका ग्रिटी ग्रेनी, ग्रेनी बोल रहे हैं, ग्रिटी तो नहीं, ग्रेनी रेड सैंड, ठीक है, ग्रेनी रेड सैंड है। और प्लस ये आपका रेड डर्ट और वाइट सीमेंट, इसकी भी कुछ स्लैब्स बनाई हुई हैं मैंने, ये है रेड सैंड, ये है रेड सैंड सीमेंट, इसके चंक्स निकाले हुए हैं, इसकी स्लैब्स निकाली, ये रेड सैंड है खाली, ये रेड और सैंड और सीमेंट है। ये मेरा ब्राउन डर्ट का टेक्सचर है जो कि सिक्स के में मैंने multanimitti, reddirt और सीमेंट डाल के रिफॉर्म करा था। अगर आपने नहीं देखा हो तो जाके सिक्स के का वीडियो देखें ज़रूर। ये उसके रिफॉर्म्स हैं, ये इसकी वीडियोस मैं बना चुकी हूँ पहले, अभी फिर बनाएंगे। तो ये वो रिफॉर्म है। उसके बाद ये reddirt एरिया है, ये reddirt है, ये भी अभी गीली है, अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने बनाया था reddirt का, तो यहीं रख दिया था, ये अभी गीला है, अभी ड्राई नहीं हुआ है। वो पीछे ग्रिटी, ग्रि-, ग्रिटी ग्रेनी सीमेंट है, ये ब्लर हो रहा है बार बार, एक सेकेंड में लाइट बंद कर दूँ, अब नहीं होगा शायद। हाँ, ये ग्रिटी ग्रेनी सीमेंट है। फिर ये purecement है, ये भी अभी गीला है, ये मैंने ऐसी जैसे थोड़ा सा सूखता है ना, मैं ऐसे एक के ऊपर एक करके रख देती हूँ। ये भी अभी गीला है, ये भी गीला है, ये भी सीमेंट है। ये कुछ ऐसे बाउल शेप हैं, वो कुछ बड़े बाउल्स के स्क्वायर शेप्स हैं। ये puredirt है मेरा, इधर से इधर। और ये इसमें चौक रखा हुआ है डब्बे में ना, चौक है। चौक को मैं ऐसे नहीं रखती क्योंकि मेरे उसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगी हुई है, तो ऐसे रखूँगी ना उसके ऊपर डस्ट बैठ बैठ के उसका कलर ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए मैं दिखा देती हूँ। और ये कुछ multanimitti है जो मैं सोच रही थी multanimitti के टेक्सचर में कुछ ऐड करा जाए, तो देखते हैं, अगर करा तो करा, नहीं तो फिर छोड़ देंगे। हाँ हाँ जी, ये है चौक, इतनी सॉफ्ट हो गई है, ये भी टूटने लग गई है। इसमें सोच रही हूँ थोड़ा सा वाइट सीमेंट ऐड किया जाए क्या, कि इसमें थोड़ी बाइंडिंग आए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है ये भी। चलिए, अभी यहाँ पर वाइट सीमेंट नहीं है, वाइट सीमेंट छत पर है। एक मड टेक्सचर नहीं है मेरा, वो मैंने रिफॉर्म नहीं करा है, उसको रिफॉर्म के लिए मुझे बहुत मेहनत लगती है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, तो इसलिए वो भी नहीं हुआ है। और वाइट सीमेंट भी छत पर है, वो भी अभी तक रिफॉर्म नहीं हुआ है। बनाऊंगी मैं वाइट सीमेंट के स्लैब्स बनाऊंगी, आपको आने वाले कुछ दिनों में वीडियो मिलेगी उसकी। और हाँ, प्लस ये आपको बहुत पसंद आता है, white plus grey cement combo है, इसकी मैंने चंक्स ही निकालने हैं, ऐसे मिनी टब्स में इसको करके रखा हुआ है। ड्राई हो चुका है ये, लेकिन इसको निकालूंगी तभी जिस दिन वीडियो बनाऊंगी, पहले से निकाल के रखने से ना शेप्स टूट जाएंगी, तो इसलिए मैंने इसको टब में ही छोड़ा हुआ है।
ये हो गया और तो कुछ नहीं रहा। हाँ एक ये न्यू टेक्सचर है, ये था ना पीछे उधर, वो ग्रेनी रेड सैंड था, ये स्टोनी रेड सैंड है। ये मैं फ्रेश रेड सैंड लेकर आई थी और इसमें ना स्टोन्स मिक्स थे और कुछ मैंने डाले हैं, लेकिन फिर भी मुझे कम ही लग रहे हैं और ये थोड़ा सा हार्ड भी हो गया है। तो मैं इसको दोबारा रिफॉर्म करके ना इसमें स्टोन्स और ऐड करके और थोड़ा सा सीमेंट ऐड करूँगी इसकी सॉफ्टनेस के लिए। फिर इसको हम एट के, एट के की उसमें फ्लोर क्रम्बलिंग में यूज़ करेंगे इसे, ठीक है। क्योंकि आप सब लोगों को क्रंची टेक्सचर्स के ना फ्लोर क्रम्बलिंग अच्छी लगती है, तो इसको हम एट के में यूज़ करेंगे। अच्छा दिखाती हूँ मैं आपको ये बना कैसे। अगर आप बोलेंगे ऐसे ही इतना हार्ड रहने दो तो ऐसे ही रहने देंगे, बोलते हैं थोड़ा और सॉफ्ट कर दो तो सॉफ्ट कर देंगे जैसा बोलें। अब एक हाथ से ना बनेगा नहीं, इसमें लगने तो दो हाथ हैं, कैसे करें। अब वो स्टैंड मैंने वहाँ रखा है, खैर चलें। हार्ड नहीं है, मतलब दो हाथ लगेंगे पर हो जाएगा, ऐसा कोई हार्ड नहीं है। लेकिन अगर आप चाहते हैं थोड़ा और सॉफ्ट किया जाए तो बता देना आप, ठीक है। और इसमें स्टोन्स हैं सारे। मुझे तो इतना क्रंची, इतना हार्ड सही लगता है। मैं चाहे सीमेंट हो कुछ भी हो, लेकिन आप सब लोगों के कमेंट आते हैं आपके हाथ तो दर्द नहीं होते, आपका ही <laughs> आपको ये प्रॉब्लम तो नहीं है, पता नहीं बीमारियों के भी नाम ऐसे ऐसे लिखते हैं कि मैंने कभी सुने भी नहीं होते। तो मैं उनको गूगल पे सर्च करके बीमारियों के नाम फिर जवाब देती हूँ, नहीं जी नहीं, मुझे ये प्रॉब्लम नहीं है, मुझे ये बीमारी नहीं है। तो ये स्टोनी रेड सैंड है, कलर भी देखें इसका कितना प्यारा है, बिकॉज़ ये फ्रेश है अभी। तो अगर तो आप बोलते हैं थोड़ा सा सॉफ्ट करो तो इसमें थोड़ा सा रीयूज़ सीमेंट डाल के और इसमें स्टोन्स और डालूँगी मैं, तो ऐड करके ना फिर इसको एट के में हम यूज़ करेंगे। एक बार तो शायद मैं इसको ऐसे ही कर दूँ, लेकिन वीडियो मैं एट के के बाद ही उसकी इसकी भी डालूँगी, क्योंकि अब बन गई हैं शेप्स तो इसको ऐसे तो बेकार करना फिजूल ही है ना, ऐसे ही करके बस तोड़ दो और वो कर दो। तो एक वीडियो तो रिकॉर्ड कर ही लूँगी मैं इसकी ड्राई क्रम्बलिंग की, फिर उसके बाद रिफॉर्म करके वो एट के में डालूँगी, और जो अभी रिकॉर्ड करूँगी वो एट के के बाद डालूँगी, ठीक है ना।
हाँ जी तो ये है नया टेक्सचर, ये एट के में हम यूज़ करेंगे, इंशाल्लाह जल्दी हो जाएंगे। और एक और बात, मैं अब इंस्टाग्राम पर किसी के भी मैसेजेस का रिप्लाई नहीं करूँगी। या आपकी अपनी मर्ज़ी, आप इस बात को कैसे लेते हैं कैसे नहीं, क्योंकि रिप्लाई करके अगर आपके अकॉर्डिंग बात करी जाए, आपकी हाँ में हाँ मिलाई जाए तो मैं बहुत अच्छी हूँ। अगर आपके अकॉर्डिंग बात ना करी जाए, आपको मना कर दिया जाए तो आप सबको बुरा लग जाता है। तो मैं बहुत बुरी हूँ, मैं बहुत रूड बिहेवियर वाली एक लड़की हूँ, औरत हूँ, जो भी बोल लें आप। तो इसलिए अब मैं किसी को रिप्लाई नहीं करूँगी। मैं आप सब लोगों की बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, मैं जानती हूँ आप सब लोगों की वजह से ही मेरा चैनल है, लेकिन आप सब लोगों को भी कंटेंट चाहिए होता है, इसलिए आप मेरे चैनल पर भी आते हैं। ऐसा नहीं है कि फ़ायदा सिर्फ मेरा है, आपको भी कुछ ना कुछ मिल ही रहा होगा मेरी वीडियोस देख के, इसलिए आप भी आते हैं, ठीक है। तो जिसको भी मेरे कंटेंट से प्रॉब्लम है, मेरे बिहेवियर से प्रॉब्लम है, अगर तो आप इन बातों को जो मैं करती हूँ उनको पॉजिटिवली ले सकते हैं तो ठीक है, नेगेटिवली लेना है, नेगेटिव कमेंट्स करने हैं तो मैं आपसे हाथ जोड़कर बोलती हूँ कि आप मेरा चैनल छोड़ सकते हैं, अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि इतनी प्रॉब्लम्स, सॉरी, इतनी बातें अपने दिल में रख के किसी को कंटिन्यू फॉलो करना, सब्सक्राइब करते रहना, ये अच्छी बात नहीं। अगर आप किसी को नापसंद करते हैं, आप क्लियरली हट जाएं उसके चैनल से। मुझे R M A S M R की भी बातें इतनी अच्छी लगी थी, उनको कोई हैं जो कंटिन्यूसली नेगेटिव कमेंट्स करती थी, जो भी है। मैं व्लॉग्स में सबके देखती हूँ, जनरली मैं सबके ही व्लॉग्स देखती हूँ। मैं कमेंट किसी को, बहुत ही रेयर है मैं कि किसी को कमेंट करती हूँ। मैं पह-, मैं जो हूँ पहले कमेंट करती हुई थी जिम चौक्स चैनल पे, because मुझे अपने कंटेंट से ज़्यादा ना मुझे जिम चौक का जो चैनल है ना, मुझे वो बहुत पसंद है। मैं बनाना वही चाहती थी, पर वो मेरे बजट के बहुत बाहर है। अब इतनी महंगी है जिम चॉक्स, जिम चॉक्स के दो ब्लॉक्स ही ना ढाई सौ, तीन सौ या साढ़े तीन सौ कुछ के हैं फ़्लिपकार्ट और अमेज़ोन पर। इतनी महंगी है जिम चौक इंडिया में। तो जिम चौक तो अगर मैं करने बैठ जाऊँ तो वो तो मेरे बजट के बिल्कुल ही बाहर है, तो मैं जिम चौक कर ही नहीं सकती। लेकिन पसंद मुझे अपने कंटेंट से ज़्यादा जिम चौक है। एक जे है, जे लव्स पाउडर करके चैनल है, मुझे वो चैनल बहुत पसंद है, मुझे बहुत पसंद है। पता नहीं क्यों उनके पाउडरी टेक्सचर्स मुझे इतने अच्छे लगते हैं, मुझे डस्ट प्ले उनका इतना अच्छा लगता है। मुझे दरअसल डस्टी टेक्सचर्स ही बहुत पसंद है, fine dusty textures, powdery textures मुझे बहुत पसंद है। इसलिए आप देखेंगे ज़्यादातर मेरे पास जो है ना पाउडरी टेक्सचर्स ही अवेलेबल हैं।
खैर, तो मैं ये बता रही थी कि मैं कमेंट बहुत कम करती हूँ। पहले शुरुआत में मैं करती भी थी, लेकिन जब जैसे जैसे आपके पास काम बढ़ता, अब आप देख रहे हैं कि इतने सारे ये टेक्सचर्स हैं, ये खुद ब खुद तो नहीं बनते होंगे ना, ज़ाहिर सी बात है कि इनको बनाना कई बार, ये तो अभी थोड़ी सी गर्मियाँ हैं कि इसलिए मैंने ये सब ये सब मैंने यहाँ रख दिए और ये धीरे धीरे करके सूख भी जाएंगे, लेकिन ठंड में, और ये तो कुछ है, लेकिन जो वाकई में पेस्ट फॉर्म में होते हैं ना, मैं उनको छत पर लेके जाती हूँ, पूरा टब उठा के छत पर लेके जा रहे हैं, छत पर उसको रिफॉर्म कर रहे हैं, फिर जब वो ड्राई हो जाते हैं फिर उसको नीचे लेके आ रहे हैं। कितना मेहनत है, कितनी मेहनत है। मैं ये नहीं बोल रही मैं मेहनत कर रही हूँ, हर बंदा अपनी लाइफ में मेहनत कर रहा है। किसी का, मैं किसी किसी के व्लॉग्स देखती हूँ, वो बताते हैं कि हमारी छत पे पानी अवेलेबल नहीं है तो हम नीचे से पानी लेकर आते हैं फिर करते हैं। तो सोचें उनकी लाइफ का स्ट्रगल, मेरा कुछ और स्ट्रगल है कि मेरे पास जगह नहीं है यहाँ पर उसको शेप्स दे के ड्राई करने की, तो मैं छत पर ले लेके जाती हूँ, छत से ले लेके आती हूँ। सोचें आप पेस्ट को तो एक बार में ले जाएंगे, या जब वो अनशेप्ड होता है कुछ भी स्टफ़ आपका, आप उसको टब में डाल के ले जाएंगे, लेकिन जब वो शेप दे दिया जाता है ना, उसको फिर आप ऐसे ठूस के नहीं ला सकते हो क्योंकि सारी शेप टूट जाएंगी। उसको दो दो तीन तीन जितनी एक टब में आ सकती है ना एक दफ़ा में नीचे नीचे सरफेस पे, उतनी उतनी करके एक टेक्सचर का जो एक स्टफ़ का जो मेरा शेप्स हैं वो तीन चार बार में आती हैं कि कहीं जितनी आ गई उतनी, फिर गई फिर लाई फिर गई फिर, तो सोचें इस तरीके से कितना मैं लाती होंगी, कितना ऊपर लेके जाती होंगी। हर बंदे का अपना स्ट्रगल है यार, मेरा भी है, मेहनत सब करते हैं। तो किसी को आप वो आरएम को जैसे बोला जाता है मेहनत नहीं करते आप, आप किसी को, ये बात गलत है। मैं <clears throat> मैंने दो तीन टू हाँ दो तीन ट्यूटोरियल दिए हैं मैंने स्टार्टिंग में अपने चैनल पे, लेकिन मैंने कभी नहीं कहा किसी भी ट्यूटोरियल में कि आप इस ट्यूटोरियल को फॉलो करें, या जब भी इस ट्यूटोरियल जब भी मेरा ट्यूटोरियल देख के कोई टेक्सचर आप क्रिएट करें उसका क्रेडिट मुझे दें। मैंने ऐसा कभी नहीं कहा ना। मुझे इससे सच बताऊं कि कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता मुझे कि कोई मेरा देख के कुछ बना रहा है और मुझे क्रेडिट नहीं दे रहा, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे आपने बोला कि शेयर कर दें और मेरे पास वक्त था, मेरे पास टाइम था और मैं करना चाहती थी, सो मैंने उसको शेयर कर दिया, ठीक है। मुझे उसके बाद आपने उसको किस तरीके से लिया इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर मेरे दिल में ये होता कि नहीं अगर मेरा कॉपी कर लेंगे, देख लेगा कोई, बना लेंगे मेरे ही जैसा, फिर मेरा कौन देखेगा, अगर मेरे दिल में ऐसा होता तो मैं उसे शेयर ही ना करती, ठीक है। मेरे दिल में ऐसा कुछ नहीं है। तो किसी भी ASMR आर्टिस्ट को इस तरीके से बोलना कि आप कॉपी करते हैं, ये है वो है, ये सब गलत है, या मुझे क्रेडिट नहीं देते, ये भी गलत है।
ठीक है यार, आप सिखा रहे हो, आप बता रहे हो, ये आपका बड़ापन है, आपकी अच्छी बात है, लेकिन ना बोल के किसी को ऐसा दिल छोटा करें ना, किसी का फिर किसी को शर्मिंदगी हो, यार हमने उनका लिया था, हमने बनाया पर हमने उन्हें क्रेडिट नहीं दिया, अब उनको बुरा लग गया, फिर शर्मिंदगी में अगली दफ़ा हो सकता है वो बंदा डाले ही ना वो वीडियोज़ उस टेक्सचर की। ऐसे नहीं करें। और दूसरी बात है कि हाँ, मैं ट्यूटोरियल भी आप सब लोग मेरे से बहुत मांगते हैं, तो मैं ट्यूटोरियल भी नहीं दूंगी अब। उसकी वजह इंस्टाग्राम के मेरे वो हैं मैसेजेस जो आप सब लोग मुझे करते हैं ना, जिन जिन लोगों, मैं किसी का नाम यहाँ पे मेंशन नहीं कर रही हूँ, बहुत सारे हैं और मैं बहुत ये किसी एक दो को भी नहीं बोल रही हूँ, जिन जिन लोगों ने मुझे नेगेटिवली बोला हुआ है किसी भी बात के लिए, वो सब लोग अगर ये व्लॉग देख रहे होंगे तो उन्हें पता चल जाएगा उनके लिए बोला जा रहा है। वजह आप सब लोग खुद हैं कि मैं आपको कोई ट्यूटोरियल अब शेयर नहीं कर रही हूँ। मैं बोलती हूँ, मैं जब किसी ने मुझे बोला कि आप ये कर दें कर, मैं ना ठीक है, जब भी मेरे पास टाइम होगा मैं कर सकूँगी, मैं कर दूँगी, लेकिन अभी मेरे पास टाइम नहीं है। या कोई स्पेशल वीडियो के लिए बोलता है आप ये मिक्स करके ये मिक्स करके वीडियो बनाएं, तो मैं उनको भी तब भी यही बोलती हूँ कि ठीक है, मैं जब कर सकूँगी मैं कर दूँगी। लेकिन लोगों को सब्र नहीं होता, लोग चाहते हैं इंस्टेंटली काम हो, ना बनाओ दो चार दिन बाद फिर मैसेज, आपने बोला था आपने बनाया नहीं, आपने, अरे भाई कोई मेरे पास मशीन थोड़ी ना है, दो हाथ है मेरे, मैं जॉब भी करती हूँ, मैं ये काम भी करती हूँ, मैं जितना मैनेज कर सकती हूँ मैं कर रही हूँ। मैं डेली के दो दो वीडियोस दे रही हूँ, कभी नहीं हो पाता मैं एक एक वीडियो डाल रही हूँ, बट मैं डालती हूँ जितना मैं कर सकती हूँ। उस पर आप लोग फिर कुछ बोल दो, कंटिन्यूसली मुझे बोलते रहेंगे, नहीं अच्छा आपने आज भी नहीं बनाया, आपने आज भी नहीं बनाया। बहुत सारे लोग हैं ऐसे, तकरीबन हर दूसरे दिन आपने बोला था कि अब आप बनाओगे, आपने अभी भी नहीं बनाया, अभी तक नहीं बनाया, अभी तक नहीं बनाया, आप देना ही नहीं चाहते हो, आप सोचते हो आप में घमंड आ गया है, आपके इतने सब्सक्राइबर्स हो गए हैं, आप इतनी जल्दी ग्रो कर गए हो तो आप में घमंड आ गया है। तो मैंने उन सबको ये बोला ठीक है आपका अपना नज़रिया, मैं सबको यही बोलती हूँ आपका अपना नज़रिया है, मेरे बारे में आप जो कुछ सोचना चाहते हैं आप सोचें, मैं उससे बिल्कुल भी बुरा नहीं मानती, क्योंकि मैं उसके लिए ज़िम्मेदार नहीं हूँ। मैं अपनी सोच के लिए ज़िम्मेदार हूँ, अपने कामों के लिए ज़िम्मेदार हूँ, मैं दूसरे की सोच के लिए, दूसरों के नज़रियों के लिए ज़िम्मेदार नहीं हूँ, ठीक है ना। तो मैंने तभी डिसाइड कर लिया था, अब चाहे कोई पोलाइटली ट्यूटोरियल मांगे, चाहे कोई कैसे भी मांगे, मैंने इतनी बातें सुन ली हैं इंस्टाग्राम पे और मैं इतने टाइम से खामोश हूँ, तो लोग सोचते हैं यार इसे कुछ भी बोलो, कैसा भी बोलो, ये रिएक्ट ही नहीं करेगी। और वाकई में मैं इतनी जल्दी मैं रिएक्ट करने वालों में से भी नहीं हूँ, लेकिन एक हर एक चीज़ की ना एक लिमिट होती है।
हर बंदे की एक लिमिट होती है, एक सब्र होता है, वो चला जाता है किसी पॉइंट पे आके, ठीक है ना। तो मैंने सोच लिया कि मैं इनको ऐसे जवाब नहीं, ऐसे ही दूंगी कि भैया मैं दे ही नहीं रही ट्यूटोरियल। अब तुम ये सोचते हो कि मुझ में घमंड आ गया है, जो भी सोचते हो वो तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन मेरे ट्यूटोरियल ना देने की वजह वही सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने मुझे नेगेटिवली कमेंट्स करे हुए हैं इंस्टाग्राम पर। वो आप सब लोग जानते होंगे कि मैं किन किन के बारे में बोल रही हूँ, मैं किसी का नाम मेंशन नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो मैं कोई ट्यूटोरियल भी नहीं दूंगी अपना, और मैं आपसे किसी को इंस्टाग्राम पर रिप्लाई भी नहीं करूँगी, मैं क्लियरली बोल रही हूँ। बहुत ज़्यादा ही बोल गई हूँ, तकरीबन पौन घंटे का व्लॉग होने वाला है। खैर, तो ये छोटा सा व्लॉग था, बाकी सारा ऑलमोस्ट मटेरियल यही है। वाइट, वाइट सीमेंट नहीं है मेरा यहाँ पर, और, और क्या नहीं है, चारमेंट नहीं है, आधा पार्ट चारमेंट का नहीं है यहाँ पर, एंड मड नहीं है, बस, है ना। और तो सब यही है, हाँ बाकी सब तो यही है। बाकी तो सही ये सारे टेक्सचर्स हैं, देख लें आप, ये मेरे सारे टेक्सचर्स हैं। एक सेकंड, ये कोई आया है, ये गुज़र जाए पहले, सॉरी गुज़र जाए नहीं मतलब चले जाए, फिर चले ही गए, चले बोलते बोलते हाँ मतलब हाँ जी। तो ये ये सारे टेक्सचर्स हैं, ऐसे रखे हुए हैं एक बार, ठीक है जी। और इसको दिखाते दिखाते एक बात और याद आ गई जो मैंने <laughs> बहुत टाइम पहले बोली थी। सब पूछते हैं आप माइक कौन सा यूज़ करती हैं, तो ऐसा नहीं है, देखें अभी आप व्लॉग में ही नोट करेंगे, मैं एडिट नहीं करूँगी, जितना हो सकेगा मैं इसको ऐसे ही रहने दूँगी। बैकग्राउंड नॉइज़ेज़ आप लोग सुन रहे होंगे, कुछ कुछ बेचने वाले आ रहे हैं तो वो आते जा रहे हैं, बाइक्स आ रही हैं, बच्चे खेल रहे हैं बैट बॉल, तो उसका शोर आ रहा है। तो ये सब नॉइज़ेज़ ना मेरे वीडियोज़ में भी होती हैं, लेकिन जितन एक तो मैं टाइमिंग कुछ ऐसा चूज़ करती थी पहले, मॉर्निंग टाइमिंग के कम ही शोर होता था, लेकिन फिर भी जितना भी उसमें भी अगर कुछ कुछ आता था तो वो मैं एडिट करके वो पार्ट ही हटा देती थी। तो इसलिए आपको लगता था कि आपकी वीडियोस में शोर ही नहीं होता, शोर ही नहीं होता और आपका माइक बहुत अच्छा है। ऐसा नहीं है, मेरा माइक बहुत सारे लोगों को मैंने रिप्लाई भी करा है कि बोया का ही है। एक तो मैं मैंने लगाया हुआ, ये मेरे पास दो माइक हैं, मैंने दो दो मंगवा लिए थे बहुत पहले, क्योंकि एक में कभी-कभी पानी चला जाता है तो दूसरा इंस्टेंटली लगाना पड़ता था, तो मैंने दो मंगवा लिए थे। तो एक लगाया हुआ है वो भी अभी दिखा दूँगी, और ये जो नहीं लगाया है वो मैंने अभी उठाया है, मैं दिखाई दूँ आपको, देखें बोया का है, ठीक है, बोया का माइक है।
हाँ जी, ये है mic, Boya B Y M one करके कुछ है जो इसका पूरा मॉडल नेम है। तो मैंने कहा था कि मैं आप लोगों को दिखा दूँगी मैं क्या माइक यूज़ करती हूँ। इस तरह की कुछ इसका माइक होता है, ये है, ठीक है। ये माइक है, ये तो एक है, ये एक माइक है, ठीक है जी। ये इधर डालते हैं और ये जो मैंने लगाया हुआ है ये दूसरा है, ये भी सेम है, सेम ब्रांड बोया का ही है ये भी। तो दो माइक है मेरे पास, एक में पानी वानी चला जाए तो मैं दूसरा लगा लेती हूँ, क्योंकि वीडियोस मैं चाहती हूँ रुके ना। लेकिन आजकल फिर भी ना बहुत बार ऐसा, कई बार तो पता लग ही जाता है क्लियरली कि पानी चले गया है, लेकिन आजकल क्या हो रहा है, मैं वीडियो बना रही हूँ ना तो उसमें कब ड्रॉप जाती है और मैं बार बार देखती भी रहती हूँ माइक को कि कहीं उसमें पानी तो नहीं है, पानी तो नहीं है, लेकिन दिखता ही नहीं है मुझे तो। फिर जब वो बाद में एडिट करने बैठो ना आप वीडियो, तब पता चलता है रे दत्त तेरी की इसमें पानी चले गया, पूरी वीडियो का मेरा सत्यानाश हो जाता है। मेरा इसका दर्द दिल दुखता है, बहुत ज़्यादा दिल दुखता है। टेक्सचर में आपने कितनी मेहनत करी होती है ना कि उसको जाके लेके गए छत पे सुखाया, उठा उठा के दो तीन बार में उसे लेकर आए नीचे, फिर उसे बनाया, कितना मेहनत लगती है और वो पूरा ऐसे ही ख़राब हो जाए, बहुत दिल दुखता है। खैर ये था सारा मेरा स्टफ़ जितना भी है। और अगर किसी को कोई और कोई किसी का सवाल हो कुछ हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। हाँ, एक स्पेशली ना आप इसके लिए ज़रूर बता देना कि इसको मैं और ज़्यादा सॉफ्ट करूँ या नहीं, क्योंकि मैंने इसको एट के में डालना है फ्लोर क्रम्बलिंग के लिए। ठीक है, स्लैब बनाएंगे इसका, स्लैब टाइप कुछ। चलें ठीक है, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।